Very good morning my dear student. आज हम लेसन नंबर इलेवन, वो एक काव्य है जिसका नाम है डरना कभी न जाना। इसके कवि है श्री प्रसाद जी। प्रस्तुत कविता में विकट परिस्थितियों से न डरने तथा शान से आगे बढ़ने की प्रेरणा दी गई है। हमें विकट स्थितियों में भी अपना सिर ऊंचा रखना चाहिए। इसके लिए हमें सूरज, चांद आदि से प्रेरणा लेनी चाहिए। हमें अपनी मंजिल अपनी जान से ज़्यादा प्यारी होनी चाहिए, फिर चाहे वह कितनी भी दूर क्यों न हो। यह कविता हमारे जीवन में बहुत ही प्रेरणादायी, ऊर्जावर्धक और हमें आंतरिक शक्ति प्रदान करने वाली है। व्यक्ति की परीक्षा विषम परिस्थितियों में होती है, इसीलिए धैर्य, विश्वास, हिम्मत और साहस का होना बहुत ही जरूरी है। आज विश्व जिस परिस्थिति में है, वहाँ प्रत्येक व्यक्ति में साहस और संयम की आवश्यकता है। धैर्य, विश्वास की जरूरत है। आपसी सद्भाव और प्रेम की आवश्यकता है। तो इस कविता में कवि ने कई प्राकृतिक आपदाओं की चर्चा करते हुए हमें अपने धैर्यपूर्ण जीवन जीने की प्रेरणा दी है। कवि ये कहना चाहते हैं कि प्राकृतिक आपदाएं, आंधी, तूफान, वर्षा, बाढ़, भूस्खलन, ये जितने भी होते हैं कहीं ना कहीं हमारी हिम्मत को तोड़ देते हैं, हमारे धैर्य को ख़त्म कर देते हैं। लेकिन नहीं, हमें इसकी सब परिस्थितियों में भी अपनी हिम्मत, अपने धैर्य को बनाए रखना है। हमारी राह को कोई रोकता है तो रोकने ना दे और आगे बढ़ते रहे। तो आइए कवि के शब्द में कविता को देखते हुए हम आगे की ओर चलते हैं। हमने डरना कभी न जाना, आंधी से तूफान से, देखो हम बढ़ते जाते हैं कैसे अपनी शान से। कांटे आते उन्हें हटाते, तुरंत बनाते राह, बड़े बड़े रोड़ों को भी करते न कभी परवाह। सिर अपना ऊंचा रखते हैं हरदम हम अभिमान से, हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से। दिन में राह बताता सूरज, फिर जब आती रात, चांद चांदनी बिखराता है करता हमसे बात।
हम ऐसे बढ़ते जाते हैं, राह देखते ध्यान से, हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से। मंजिल पर ही रुकना हमको, हो कितनी भी दूर, लंबी राह नहीं कर सकती हमें कभी मजबूर। हमको अपनी मंजिल प्यारी ज़्यादा अपनी जान से, हमने डरना कभी न जाना आंधी तूफान से। हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से। देखो हम बढ़ते जाते हैं कैसे अपनी शान से। कवि कहते हैं हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से, यानी डरना मर जाने के बराबर है। हमें कभी नहीं डरना चाहिए, न तो आंधी से न तूफान से। देखो हम बढ़ते जाते हैं, हम लोग बढ़ते चले जा रहे हैं जीवन की लक्ष्य की ओर। हर व्यक्ति के जीवन का लक्ष्य होता है, हमें अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते जाना है। काते आते उन्हें हटाते, तुरंत बनाते राह, बड़े बड़े रोड़ों को भी करते न कभी परवाह। काते आटे उन्हें हटाते, तुरंत बनाते राह। काते रास्ते में आ रहे हैं, उन्हें आने दे, उन्हें हम हटाते चलेंगे, आगे बढ़ेंगे। रोड़ों को रोकने के कारण भी हम अपने गति को ना रोकेंगे, बस अपने प्रवाह में, अपनी हिम्मत से, अपनी मस्ती से आगे बढ़ेंगे और बढ़ते चलेंगे। सिर अपना ऊंचा रखते हैं हरदम हम अभिमान से, हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से। हमें हमेशा अपना सिर ऊंचा रखना है, अपनी हिम्मत को कायम रखनी है, अपना विश्वास दृढ़ और अभिमान को तरोताजा बनाए रखना है। हमें न आंधी से डरना है न तूफान से डरना है। दिन में राह बताता सूरज, फिर जब आती रात, चांद चांदनी बिखराता है, करता हमसे बात। दिन में सूरज हमें राह दिखाता है, फिर भी आती रात चांद चांदनी बिखराता है, करता हमसे बात। प्रकृति भी हमारी मदद करती है। दिन में सूरज की रोशनी, रात में चांद की चांदनी हमारी मदद करते हैं। नीचे धरती और ऊपर आसमान हमारी रक्षा के लिए, हमारी मदद के लिए ही है। तो हम अपनी हिम्मत न हारे, अपना विश्वास न हारे, हम आगे बढ़ते ही चले। यही हमारे जीवन का मूल लक्ष्य होना चाहिए, मूल ध्येय होना चाहिए। दिन में राह बनाता सूरज, फिर आती रात, चांद चांदनी बिखराता है, करता हमसे बात। हम ऐसे बढ़ते जाते हैं, राह देखते ध्यान से, हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से। हम ऐसे हरदम चलते हैं, राह देखते ध्यान से, हमने डरना कभी न जाना, न आंधी से न तूफान से। हमें ध्यान रखना है, क्या आंधी और तूफान में भी, कांटे रोड़ों के बीच में भी सजग होकर हमें संभल कर चलना है। मंजिल पर ही रुकना हमको, हो कितनी भी दूर, लंबी राह नहीं कर सकती हमें कभी मजबूर। हमें मंजिल को ही देखना है और अपने पाँवों को आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन पर रखते हुए लक्ष्य की ओर बढ़ते चलना है। मंजिल पर ही रुकना। हमको किसी कवि ने कहा, किसी शायर ने कहा, गिरना नहीं है, गिर के संभलना है। जिंदगी रुकने का नाम मौत है। चलना है जिंदगी, हमको संभलना है, गिरना नहीं है। मौत तो आज ने कल आने ही है। बस उसके डर से हम अपने लक्ष्य को, अपने उद्देश्य को, अपने धैर्य विश्वास छोड़कर वहीं बैठ जाए। ये हमारी बुज़दिली है, ये हमारी नादानी है, ये हमारी नासमझी है। इसीलिए इन सबको पीछे छोड़कर बस आगे बढ़ना है अपने लक्ष्य की ओर। हमको अपनी मंजिल प्यारी ज़्यादा अपनी जान से, हमने डरना कभी न जाना आंधी से तूफान से। हमको अपनी मंजिल प्यारी ज़्यादा अपनी जान से, हम मर जाएंगे डर है इस बात का, बस अपने लक्ष्य को पा जाए, हम मरकर भी अमर हो जाएंगे। कौन यहाँ जीने आया है, बस जीता वही है जिसकी कृति, जिसका कार्य है यहाँ पूरा हो पाना है। पैरों में छाले पड़ते हैं पर ना टूटता ध्यान, हमें प्रेरणा हरदम देता मंजिल का ज्ञान।
मंजिल का ज्ञान हमारा लक्ष्य है, सदैव हमें प्रेरित करता है। हम लक्ष्य को ना भूलें, लक्ष्य को लेकर ही चले, लाख आपदाओं को झेल कर चले, परेशानियों के झेलते चले, दुख गम को झेलते चले, बस बढ़ते चले। जहाँ पहुँच जाएंगे हम यूँ चलते चलते राह एक एक कदम आगे बढ़ाकर हम मंजिल के करीब पहुँच रहे हैं। तो कदम न दिखना है, कदम न रुकना है, बस बढ़ना है, बढ़ते ही जाना है। हमने डरना कभी न जाना, आंधी से तूफान से। कवि यही प्रेरणा देते हैं, चाहे वो प्राकृतिक आपदा हो या मानव निर्मित आपदा हो, किसी भी आपदा से हम न डरे, डट कर मुकाबला करें, बढ़े और बढ़ते रहे। हार माने बिना निरंतर संघर्ष करने की सीख भी दी गई है। Thank you.